वर्तमान कहानी के अनुसार अनुपमा और वनराज अपने नए बसे हुए व्यवसाय को समतल करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। इस बीच पाखी के दोस्तों के लिए काव्या का बड़ा आदेश वनराज और अनुपमा के बीच की स्थिति को जटिल बना देता है। काव्या वनराज के गौरव को आहत करती है और अनुपमा इसे किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं करती है। जहां अनुपमा काव्या को टिप के साथ अपने पति को पैसे देने की आज्ञा देती है। यह अनुपमा के खिलाफ वनराज को प्राप्त करता है क्योंकि वह अपने आत्मसम्मान की परवाह किए बिना पाखी और काव्या के साथ आंख बंद करके खड़ा होता है। vanrajanupama से ज्यादा कमाना चाहता है और यह भावना उसे नकारात्मक करने वाली है। काव्या की गंदी राजनीति के बीच वह अनुपमा के अस्तित्व को कैसे कठिन बना देगा, हम नहीं चाहते कि आप चूके। पहले देखा गया था कि पाखी और काव्या पाखी के स्कूल के दोस्तों के लिए ढेर सारा खाना ऑर्डर करते हैं। vanrajanupama अपने लिए कोई आय और लाभ नहीं होने से बहुत तनाव में है। vanrajanupama से वही छुपाता है, जबकि वास्तविकता का सामना करने पर वह चौंक जाती है। अनुपमा अपना आपा खो बैठती है जब उसे पता चलता है कि पाखी और काव्या ने बहुत अधिक खाना ऑर्डर किया और उन्हें बर्बाद कर दिया। इसके अलावा दोनों को वनराज की मेहनत की परवाह नहीं है। अनुपमा वनराज के लिए एक स्टैंड लेती है जहां वह पाखी को गलत काम करने और पैसे और भोजन बर्बाद करने के लिए डांटती है, जबकि वनराज अपनी बेटी पाखी को इसलिए नहीं डांटते क्योंकि वह उसकी परवाह करता है। इसके बजाय काव्या अनुपमा के खिलाफ बोलती है और उसे और नाटक बनाने से रोकती है। अनुपमा पाखी को सबक सिखाना चाहती है, जबकि vanrajanupama काव्या पाखी के बिगड़ैल बच्चे के साथ ठीक है। vanrajanupama अपने जीवन में इन चुनौतियों की सांप सीढ़ी को कैसे संभालेंगे, देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है।